जय सिया राम भक्तजनों, प्यारे भक्तों, नाम जप करते हैं परंतु अनुराग नहीं होता तो फिर हम क्या करें? प्यारे भक्तों, अगर आप विश्वास से और निरंतरता से श्वासों के द्वारा सुमरन करते रहें तो आपके अंदर अनुराग पैदा होने लगेगा। क्योंकि संतों ने लिखा है कि श्वास श्वास सुमरन करो, वृथा श्वास मत खोए, ना जाने श्वास का आवन होए न होए। तो संतों ने भी श्वासों के द्वारा सुमरन के लिए कहा है। तो प्यारे भक्तों, हमारे पास केवल श्वासों का ही खजाना है जो हम लेकर आए थे। अगर ये वृथा में हमने लुटा दिया तो हमारे पास क्या बचेगा? इसलिए हमें ये खर्च नहीं करना है, बल्कि इसको बढ़ाना है। जब ये असंख्य मात्रा में होगा तभी हमें अनुराग होगा। जब अनुराग होगा तो हमारी भक्ति परिपक्व हो जाएगी। भक्ति हमारी परिपक्व हो जाएगी तो फिर हमें अनुराग होगा। अनुराग होगा और पूर्ण तरह से होगा तो हमें भगवान का साक्षात्कार होगा। तो प्यारे भक्तों, सुमरन के द्वारा ही अनुराग को बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि जब तक अनुराग नहीं होगा तब तक भगवान का साक्षात्कार भी नहीं होगा। क्योंकि अनुराग के बिना भगवान का कभी साक्षात्कार किसी को हुआ नहीं है। तो प्यारे भक्तों, आप ज़्यादा से ज़्यादा नाम जप करें, सुमरन करें और निरंतरता से विश्वास और एकाग्र चित्त से करें तो आपके अंदर धीरे धीरे अनुराग बढ़ने लगेगा। और जब अनुराग अपनी अंतिम सीमा में पहुंचेगा तो आपको परमात्मा का साक्षात्कार होगा और ज़रूर होगा। और जब साक्षात्कार होगा तो आपको वह सब कुछ मिलेगा जो आपकी बुद्धि और मन की कल्पना से परे है। लेकिन प्यारे भक्तों, करना आपको ही पड़ेगा, क्योंकि हम लोग तो केवल बता सकते हैं, आपका हिस्से का हम कर नहीं सकते हैं। जैसे माता होती है, वो बच्चे को दूध पिला तो सकती है, लेकिन उसके हिस्से का पी नहीं सकती है। तो प्यारे भक्तों, अगर परमात्मा का साक्षात्कार चाहते हो तो आप नम के नाम जप के द्वारा अपने अंदर अनुराग पैदा करें और ऐसा अनुराग पैदा करें कि आपको नाम जप के बगैर रहा ना जाए। आपको नाम जप इतना आपके अंदर समाहित हो जाए कि आप नाम जप हुआ नहीं हुआ है तो आप बुरी तरह से तड़फें। तो अगर जब ऐसा हो जाएगा तो आपके अंदर अनुराग भर जाएगा और अनुराग भरते ही फिर आपको क्या मिलेगा ये आप कल्पना नहीं कर सकते। तो प्यारे भक्तों, ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा नाम जप करते रहें और अपने अनुराग को बढ़ाएं और अपना कल्याण करें। आज के लिए सिर्फ इतना ही। जय सिया राम।